नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2DAnimation और 2DAnimation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे इस कैरेक्टर को हमने कैसे क्रिएट करते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा इस कैरेक्टर को हम Walking कैसे कराते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले ही दिखाया था इस कैरेक्टर को प्रॉपर क्रिएट करके, अगर आपने पीछे का वीडियो नहीं देखे तो प्लीज़ जाकर देख लीजिए, जिससे आपके जो है ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आएगी। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैं इसके अंदर जाता हूँ। इसके अंदर जाने के बाद आप देख सकते हैं इसका जो है बहुत सारा लेयर बना हुआ है। हमने इसको कैसे क्रिएट किए हैं पीछे के वीडियो में आपको दिखाया था। तो हम क्या करते हैं, इसको Walking कराते हैं। तो दोस्तों Walking कराने के लिए क्या करते हैं कि इसको स्टेप बाय स्टेप हम समझते हैं। तो इसको हम जो है टाइमलाइन है इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, जो कि हमें फ्रेम दिखना चाहिए। हम इसको क्या करेंगे, 20 फ्रेम तक Animation करेंगे और इसको हम लूप में चलाएंगे, जिससे आप जहाँ भी इसको Walking कराना चाहते हैं वो बहुत दूर तक करा सकते हैं या हर स्टेप पे रोक के फिर से चला सकते हैं। हम क्या करते हैं, यहाँ से एक स्टेप पहले तैयार करते हैं। तो स्टेप कैसे तैयार करेंगे, मान लीजिए ये हाथ को हम अगर आगे करते हैं तो ये पीछे वाला पैर को हमको पीछे करना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, इस हाथ को पहले आगे करते हैं। यहाँ पे हम पॉइंटर रखते हैं और इसको मैं इस टाइप से कर देता हूँ और थोड़ा सा इस पूरे हाथ को मैं आगे की ओर करता हूँ इतना, और इस हाथ को हम क्या करेंगे, पीछे की ओर थोड़ा सा कर देते हैं इस टाइप से। तो अब ये हाथ हमारा आगे हुआ, पैर को हम थोड़ा सा रोटेट करेंगे कुछ इस टाइप से, और इसको मैं करूँगा इस टाइप से। हमने इस टाइप से एक स्टेप इसको मैंने क्रिएट किया है। तो अब क्या करेंगे, हम 20 फ्रेम पे इसको हम बैक क्रिएट करेंगे फ्रेम, और यहाँ पे एफ सिक्स प्रेस करते हैं और हमें यहाँ पे ऑलरेडी दो स्टेप हमारा क्रिएट हो गया। और हम एक 10 फ्रेम पे क्या करेंगे, एक एफ सिक्स फिर से हम पॉइंटर क्रिएट करेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपोजिट करेंगे। जो ये आगे हाथ है इस हाथ को हमको पीछे करना है, इस हाथ को हमको आगे करना है। तो हम क्या करते हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे हम इसका पॉइंटर रखते हैं और इसको मैं कर देता हूँ पीछे, और जो ये हाथ है इसको सेलेक्ट करते हैं, इसको हम यहाँ पे पॉइंटर रखते हैं और इसको करते हैं हम आगे। अब देख सकते हैं ये हाथ हमारा अगर पीछे जा रहा है तो हम थोड़ा सा इसको पहले ही रोक देंगे और इस दोनों लेयर को हम क्या करेंगे, इसको ऊपर करेंगे यहाँ पर, और इसको मैं करूँगा और आगे की ओर इस टाइप से, ठीक है। आप देख सकते हैं पहले ऐसे था फिर ऐसे हो गया। अब इसी टाइप से इसके पैर को भी, ये आगे है तो हम इसको क्या करेंगे, पीछे की ओर करेंगे इस टाइप से, और हम थोड़ा सा यहाँ पे खिसका देते हैं और इस पैर को हम रखेंगे यहाँ पर और इसको मैं करूँगा इस टाइप से रोटेट यहाँ पर। आप देखिए इस टाइप से इसमें Animation हुआ है। अब हम इतना करने के बाद क्या करेंगे, इसमें हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम करेंगे क्लासिक ट्विन, ठीक है। अभी देखिए अगर आप चला के मैं दिखाता हूँ, देखिए अभी सिंपल सा Animation इसमें लग रहा है, लेकिन एक रियलिस्टिक बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एक यहाँ पे 5 फ्रेम पे हम यहाँ क्या करते हैं, इसको एफ सिक्स लगाते हैं और यहाँ पे एक एफ सिक्स लगाते हैं। और जब यहाँ पे आता है जो आगे का पैर है, यहाँ पे सिर्फ हम पैर पे वर्क करेंगे, तो यहाँ पे जब आता है तो हम क्या करेंगे, इस पैर को मैं थोड़ा सा रोटेट करूँगा और इसको मैं ऊपर की ओर कर दूँगा इतना, ठीक है। जैसे लगता है कि जैसे यहाँ पे पैर ये उठ रहा है इस टाइप से, इसको मैं थोड़ा सा और इस तरफ करता हूँ। अब देख सकते हैं यहाँ पे लगता है जैसे ये पैर उठ के यहाँ पे रख रहा है। इसी टाइप से हम यहाँ पे जब आता है तो हम क्या करेंगे, इस पैर को मैं इस टाइप से रखूँगा और यहाँ पे उठना चाहिए। अब देखिए ये पैर यहाँ से उठ के यहाँ पे रख, तो इस टाइप से हमने इनमें Animation लगाए। अभी मैं चला के दिखाता हूँ, देखिए कुछ इस टाइप से इसमें Animation हुआ। अब इसमें एक सिंपल सा स्टेप और करना पड़ेगा। जब यहाँ पे रहता है तो पैर दोनों अगर दूर है तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मैं थोड़ा सा इसको जो है नीचे की ओर करता हूँ और फिर इस पे मैं क्या करूँगा, फिर से नीचे की ओर करूँगा और यहाँ से फिर से मैं नीचे की ओर करूँगा। अब देखते हैं, आप देख सकते हैं इसका जो है Animation कुछ इस टाइप से हुआ है। अब हम क्या करेंगे, हमने 20 फ्रेम तक इसको Animation किए तो इसके बाहर जाते हैं और यहाँ पे भी आपको 20 फ्रेम तक फ्रेम क्रिएट करना पड़ेगा, तभी आपका Animation क्रिएट होगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एफ फाइव प्रेस करते हैं, हमारा जो है 20 फ्रेम तक इसमें Animation हो गया है। अब मैं अगर कंट्रोल इंटर प्रेस करता हूँ प्रीव्यू के लिए तो आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से इसमें Animation हो गया। अगर आपको लग रहा है कि ये बहुत तेज़ चल रही है तो हम क्या करेंगे, यहाँ से हम इसको फ्रेम को जो है बढ़ा देंगे।
हम कैसे बढ़ाते हैं फ्रेम को, हम मान लीजिए 30 फ्रेम तक इसको हम एफ फाइव कर देते हैं और इसके अंदर जाते हैं, हम यहाँ से करेंगे एफ फाइव दो बार और इस पर भी हम करेंगे, यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। तो ये जो है 28 फ्रेम तक क्रिएट हुआ। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं एक और फ्रेम क्रिएट कर देता हूँ और एक यहाँ पे फ्रेम क्रिएट कर देता हूँ। ये हमारा 30 फ्रेम तक Animation हो गया है। अब हम इसके बाहर जाते हैं, यहाँ भी हमने 30 फ्रेम तक क्रिएट कर दिया है। अब हम कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं, आप देख सकते हैं ये जो है स्लो हो गया है, पहले बहुत तेज़ चल रही थी, अब थोड़ा ठीक चल रही है। तो इस टाइप से दोस्तों आप कोई भी, आपके पास अगर, अ, वुमेन है या लड़की है या कोई भी हो है, उसको आप Animation बिल्कुल आसानी वे में करा सकते हैं। तो ये था दोस्तों कोई भी कैरेक्टर को हम Walking कैसे कराते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए थैंक यू।